यहां एक बारिस में क्या हालत होगा यह आप देख सकते हैं यह पानी देखिए दस नमर गेट जलन एस्टेडियम का हेलो गाईज नमस्कार मैं अभी हूँ जवाला नेहरो एस्टेडियम जा रहा हूँ और अभी मेट्रो से निकला वैसे तो हम अक्सर तीन नमर गेट से लिकलते हैं लेकिन आज इतनी वारिस हुई है देखिए कि पूरा जाम लग गया हुआ है पानी पानी भर गई है यहां साइड से जाने का रास्ता है देखता हूं निकलता है हूं कि नहीं बाकी यहां दुखा हूं तो देखिए क्या हालत हो गई है और यहां से पूरी पानी भरी हुई है पूरी की पूरी आपको मैं दूर तर दिखा हूं तो दिल्ली की है इस्तिति है या तो गर्मी रहती है अगर बारिस हो गई तो बारिस के पानी को लिकलने का कोई साधन नहीं रहता है और यह सामने जो दिख रहा है नहीं तो कि उल्टे साइड से और आप लोग क्या कर रहे हो यहां कि अंध्या था देख सकते हैं पानी का हालत क्या है यहां पर पूरा कंसे एक 2 फीट पानी होगा यहां पर ना यहां पर भी पानी लग गया है और अंदर और यह देखो यह बॉस में बैठके बचले कुछ कर रहे हैं गाइज इधर देखिए इधर कितनी पानी लगी हुई है वैसे मैं साइध इधर से नहीं जाओंगा कौन जाएगा इन पानियों से इधर से देखिए इधर से पूरा भरी हुई है पानी उधर से रास्ता है तो उधर से जाओंगा यह देखिए बंद किया गया है ताकि पानी अंदर के तरफ न जाए यह देखिए यह आपको दिखाओं यह गेट नम्मर जंगपूरा का तीन है आपको दिख रहा होगा और कित साइड से लिकल के इधर से तो कोई फायदा नहीं जाने का यह भाई लोग गेट बंद कर रहे हैं ताकि पानी न जाए मेट्रों में चलते चलते हैं आप लोगों भी और इधर से फिर उल्टा साइड से चलता हूँ जिदर सीजो कंप्लेक्स की बिल्डिंग है उधर से रास्ता है फुट पाथ से होते हुए मैं चल रहा हूँ इधर भी पानी है लेकिन साइड से लिकल के जाएंगे मैं दिखाता हूँ किदर से जाऊंगा मैं गाइज देखिए यह ओफिस वाले आ रहे हैं जो अपने अपने डिवटी से इधर पूरा पानी लगा हुआ है पूरे तरीके से और यह इधर से ओफिस इधर अंदर में थोड़ा ही पानी गया है बाकी इधर तो पूरा भरा ही भरा है आप देख सकते हैं साइड से निकल के हम जा रहे हैं यह जो रास्ते हैं ऐसे घूम के जल जमाओ कीशती थी आप देख सकते हैं कितना बेकार है और इधर से यह और पूरा पार्किंग एरिया है सीजो कमप्लेक्स का गाड़ी दिखेगी आपको और पता नहीं यह लोग से लाए होगे साइड या उस साइड से जो सीरिया रीक ओफिस है उधर के तरफ से इधर से तो फूरी पानी भारी हुई है में है यहा की यह दो टेक रहती है कि यह से चलनोग यहाख से नियुक्र हो एक एग ट्थ की यह पानी देखिए मैं वहाँ था वहाँ यह बस है ना बस के बगल में और वो सारी रास्ते उदर से होके आती है जो हम जाते हैं यह पूरी भरी हुई है पता नहीं अब लिखे लेगी कितने देर में काफी टाइम लेगा वो ऐसे थोड़ी सी वारिस में भर जाती है लेकिन आज तो ज़्यादा वारिस होई है तो पूरी भरी होई है यह बस से तो हर दम लगी रहती है यहाँ पर तो गाईश इधर से लिकलता हूँ इन्हे है दिल्ली के हाल दिल्ली कैपिटल सिटी केपिटल सिटी ओफ इंडिया देखूँ ऐसे ऐसे दिल्ली में बहुत सारे स्पोर्ट है जहाँ पानी बहुत लगी होगी और गाड़ी दूबी होगी आप निवीज में भी देख रहे होंगे लेकिन यह नॉर्मल हाँ मतलब मेरे लिए तो नॉर्मल लगा कि मैं देख चुका हूं मुनिर का मैं भी काफी पानी लगी रहती है और इधर से मैं फुटपाथ से होते हुए चल रहा हूं बस बाकी यहां से दो-तीन-सो मीटर जाने पर नहर्यों शेडियम है गाड़ी देख सकते हैं इधर गाड़ी लगी हुई है सारे ओफिस के वाले गाड़ी होती है ज्यादा तर और मैं थोड़ी स्थूप है पसीना भी हो गया वैसे चाता नहीं लिख्याला कि ब्लोग सुप करना था यह तो चाता लिख्याल के जाता हूं और दूसरा मम्मी को भी बता रहा हूं कि कितना मतलग कम दुखा है अगर इधर से आते तो जो पानी लगा हुआ है और जाई दिखाऊं यहां से यह इधर जाओगे तो यह सीविया इस बिल्डिंग है इधर आपको मैं दिखाऊं यह जो बड़ी वाली दिख रही है न वह और आगे की तरफ एन यह की है और मैं इधर से चल दाओं वैसे एक्षेडियम की बिल्डिंग यही से शुरू हो गई मतलब बाउंडरी सॉरी इंटेनल का मुखे गेट यह है और यह देखे जिलन का तेरा नमर गेट सामने है दस नमर गेट एक और चीज़ बता दूं अगर आप मेट्रों से आ रहे हैं और कस्मेरी गेट के तरफ से आ रहे हैं तो आप भूल के भी जिलन शेडियम मेट्रो एस्टेशन है वहां मत चरिएगा क्योंकि वहां से आने से में पैदल आपको कम सकम 15 मेंट लहेंगे अगर यहीं आप यहां से आओ जंगपूरा से तो पांच मेंट भी नहीं लहेंगे उसे भी कम मतलब दो तीन मेंट में चले ही आओगे तो तो मैं इधर से चल रहा हूं और यह रहा सामने दस नमर गेट जलन एस्टेडियम का और घुशते ही गाईज यहां से सबसे पहली किसी गेम की अमद एरिया शुरू होती है तो यह आर्चरी की फेल्ड रही यह रही य और यह साही हेड़क्वाटर आप देख सकते हैं और डी टी एल जो राष्टी डोप प्रिक्षण प्रियुकसाला है उसकी विल्डिंग है तो गाईज यह दिल्ली की बारिस और बारिस के बाद की स्थिति और जेलन के बगल का जेलन का ब्लोग आप लोगो कैसा लगा जेलन के बारे में या दिल्ली के बारे में और भी कुछ जानना हूं देखना हूं कमेंट कीजी मिलता हूं अगले बलाओने तब तक के लिए